नंबर फोर देखिए, नीचे दी गई आकृति जो है, उसमें दिया गया है ए बी समांतर डी सी ए बी समांतर डी ई सॉरी ये दिया हुआ है क्या ए बी समांतर डी ई ए बी समांतर है डी ई के, ठीक है? हमें क्या निकालना है? Angle B C D angle B C D इसका मान निकालना और दो एंगल और भी दिए हैं, उसको भी यहाँ लिख देते हैं। कौन कौन से? तो एक एंगल ए बी सी बराबर दिया है सौ डिग्री और दूसरा एंगल जो है C D E C D E बराबर दिया है 120 डिग्री, ठीक है? चलिए तो हमें क्या ज्ञात करना है? तो ज्ञात करना है तो ज्ञात करना है, किसको ज्ञात करना है? तो एंगल बी सी डी को, यानी कि ये वाला बी सी डी को। तो देखिए, इसमें आपको बताया थे कि आपको तीसरी एक समांतर रेखा लेनी पड़ेगी, तो तीसरी समांतर रेखा इसमें भी लेंगे। तो ये जो है ना, इस ए बी को आगे तक बढ़ा देंगे, इसको आगे तक ऐसे बढ़ा देंगे, ठीक है? यहाँ पे मिला दिए और इस बिंदु का नाम कुछ दे देते हैं, यहाँ पी दे देते हैं, ठीक है? इसका नाम क्या दिए? पी। यहाँ लिख देंगे रचना में, रचना में ए बी को पी तक बढ़ाया, पी तक बढ़ाया, पी तक बढ़ाया, जहां पी, जहां पी किस पे स्थित है? सी डी पर स्थित है, सी डी पर स्थित है, सी डी रेखा पे है ना ये, चलिए सी डी पर स्थित है। चलिए अब इसमें देखिए प्रमाण इसका, सॉरी इसका हल कैसे करते हैं हम लोग उसके बारे में देखते हैं, ठीक है। चलिए मान निकालने वाले में आपको बोले हल लिखना है और सिद्ध करने वाले में प्रमाण लिखना है, ठीक। चलिए अब देखिए यहाँ पे आप देख रहे हैं कि एंगल ए बी सी और plus angle B sorry C B P, ठीक है, सी बी पी, ध्यान से देखिएगा, एंगल ए बी सी यानी ये वाला और एंगल सी बी पी यानी ये वाला, दोनों का योग कितना होगा? 180 डिग्री होगा। कैसे होगा? रैखिक, रैखिक युग्म से, रैखिक युग्म से ये हो जाएगा ना। चलिए इसका मान तो 100 डिग्री दिया है, चलिए तो ये 100 जो है उधर जाके घट जाएगा ना, तो एंगल सी बी पी निकल जाएगा, तो एंगल सी बी पी बराबर कितना आ जाएगा, 100 ले जाएगा घटाइएगा तो एंगल सी बी पी बराबर हो जाएगा 80 डिग्री, यानी कि यहाँ वाला एंगल कितना आ गया 80 डिग्री। आपको ये निकालना है बी सी डी, है ना। तो यहाँ जो देख रहे हैं इस फिगर में आप ऐसे लिख सकते हैं कि नहीं, यहाँ जो फिगर में कि एंगल ये जो सी बी पी है, एंगल सी बी पी है ना, और plus angle B C P बराबर है ना, बराबर एंगल किसके बराबर हो जाएगा? तो सी डी ई, ठीक है, सी डी ई। अब देखिए बराबर कैसे कर रहे हैं, देखिए अगर आप यहाँ देखिए अस्सी है, ये वाला कोण और ये वाला दोनों का युग्म अगर इसको यहाँ बढ़ा दीजिएगा तो ये बाह्य कोण बनेगा ना, ये बाह्य कोण, ये पी के पास एक बाह्य कोण बनेगा और यह तो इसके बराबर होता है ना संगत कोण से, तो इसीलिए हम डायरेक्ट लिखे हैं ये ये दोनों का युग्म जो होगा इसके बराबर होगा, क्योंकि यहाँ वाला कोण के बराबर होगा तो ये दोनों तो संगत कोण से आपस में बराबर होते हैं ना। तो यहाँ दो चीज लग रहा है, एक तो संगत कोण से आपस में बराबर होते हैं उसके कारण हो रहा है, और यहाँ जो है ये ये जो है ये त्रिभुज के अन, दो अंतः कोण है ना बाह्य कोण के बराबर होता है, है ना, अभिमुख अंतः कोण ये दोनों बाह्य कोण के बराबर होता है। तो ये कैसे हो रहा है, तो यहाँ लिख देंगे बाह्य कोण से, ठीक है, बाह्य कोण से, ये बाह्य कोण से हो रहा है, ठीक है। अब देखिए, अब ये भी दिखाने के लिए अगर मान लीजिए यहाँ पे P तक बढ़ा है, इसका नाम दीजिए आगे T, यहाँ पे लिख देंगे, ये भी लिख देंगे कि चूंकि एंगल, अगर लिखना चाहे तो लिख सकते हैं, ये नहीं भी लिखिएगा तो चलेगा, इस टी से कोई मतलब नहीं, आपको यह तो समझ में आएगा कि इन दोनों का युग्म इसके बराबर होगा। तो चाहे तो आप लिख भी सकते हैं दिखाने के लिए कि एंगल सी पी टी जो है ना वो बराबर है एंगल पी डी ई, है ना, पी डी ई या फिर सी डी पी ई, एक ही बात है, सी डी ई भी लिखिए या ये लिख दीजिए, दोनों एक ही बात है। तो इसको नहीं भी लिखिएगा तो कोई दिक्कत नहीं, एंगल सी पी टी जो होगा बराबर हो जाएगा एंगल सी डी ई के, इसके कारण ये ऐसा लिख रहे हैं। और नहीं भी लिखेंगे यहाँ तो कोई दिक्कत नहीं, आपको क्या पता चल गया कि ये दो अंतः कोण जो है इस बाह्य कोण के बराबर होगा और ये कोण इसके बराबर होगा संगत कोण से, इसलिए डायरेक्टली हम क्या किए कि इस इन दोनों का योग इसके बराबर लिख दिया, ठीक है। तो चलिए सी बी पी जो है यहाँ पे आपका 80 डिग्री दिया है और एंगल आपको बी सी और ये देखिए बी सी पी लिखिए चाहे बी सी डी लिखिए, एक ही बात है ना, तो बी पी को हटा के डी लिख दीजिए, कोई दिक्कत नहीं, उसी कोण के बारे में बात हो रहा है, दोनों कंडीशन में यही कोण आ रहा है। और बराबर में एंगल सी डी ई, तो सी डी ई का वैल्यू कितना दिया है 120 डिग्री, इसको ले जाकर घटा दीजिएगा तो एंगल बी सी डी बराबर कितना जाएगा घट के 40 डिग्री आ जाएगा। तो ये आपका मान आ गया, ठीक है। अब इसी के साथ इस वीडियो को एंड कर देते हैं। प्लीज आप चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन दबा दें, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में शेयर करें, कमेंट बॉक्स में लिखें कि हमारा वीडियो आपको कैसा लगता है और इससे रिलेटेड आपको लिंक की जरूरत हो, अदर सब्जेक्ट की लिंक की जरूरत हो, अदर चैप्टर्स की लिंक चाहिए, तो हमारे WhatsApp number seven three zero one double seven double eight double nine पे व्हाट्सअप करके आप लिंक को प्राप्त कर सकते हैं। Thanks for watching the video.